यूनिवस्टी पे इतने ज़्यादा भरोसाब मत कीजिए कि डॉक्यमेंट आप जहां मरजी लगा दू उस तो प्राइवेट तकी सीमित रही है अगर आपने डॉक्यमेंट को शॉर्ट कट में लिये हैं आप ज़्यादा उपड़ चलांग माने कोशिश करोगे तो आप करूं उन डॉक्यमेंट को वेरिफाई कैसे करूं दूबारा से दोस्तो इसके कोशन बहुत सारे हो सकते हैं जवाब भी बहुत सारे हो सकते हैं और साथ में ही एक सबस्क्राइवर ने हमसे कोशन ये भी पूछा कि सर मैं जब यूनिवस्टी में शुरू में गया था तो आइगरेशन डिगरी भी में साथ साथ लेकर आ गया पट अब जब मैं तीन साल के बाद गया हूं तो यूनिवस्टी मुझे बोलती है कि इन डॉक्यूमेंट्स का इन चीजों को रिकॉर्ड हमारे पास है ही नहीं उस व्यक्ति ने जो एक यूनिवस्टी का स्टाफ था उस उसने हमार साथ में बहुत बड़ा स्कैम किया गलती की उसने सब लोगों में गलतीर लॉक्यूमेंट बाट दिये उसने हमार साथ में बहुत बड़ा फ्रॉड किया है उसके गेंस हमने अफैर कटवा दी है आपका कोई रिकॉर्ड नहीं आप यह जाईए वना पुलिस को ब नमस्का दोस्तों स्वागत करता हूँ आप सभी का आपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है उनिवस्टी इंडिया मेरा नाम है विरिंदर वर्मा जैसा आप सभी जानते हैं हम देश विदेश की उनिवस्टी कॉलिजिस उनके कोर्सिस को एक्स्प्लोर एंड कराने के तरीके बहुत सारे हो सकते हैं सभी नहीं है जो हम बता रहे हैं बशफी DIA करवाने के आपके दॉक्मेंट मेंस को गए हैं फैर आपने कट्वाली ठीक है ये वी तरीका बिलकुल चल सकता है आपका आप ऐसा करोगे तो भी चलेगा आटिये लगा दी उस wonder आ तक तबुत होई नहीं सकता, आर्टियाई सरकारी प्रोसेस है, आपने आर्टियाई की फीज दी है, साथ में अगर वो रिप्लाई ना करें, अपील लगाओ, फैल अपील तक जाओ, रिप्लाई नहीं भी क्या उन लोगों ने, फिर आप कंजूमर फॉर्म में जा सकते हो, या इन आर्टियाई की कॉपी ही दिखाओगे आप, कि सर देखें मैं आर्टियाई लगा, ये लोगो रिप्लाई नहीं कर रहे हैं मुझे, मतलब यूनिवर्स्टी गलत है, यूनिवर्स्टी के दिल में कोई ना कोई चोर है, वो आज नहीं तो कल आपको मना कर देंगे, आपक एक महीने बात तक लेना चाते तो आठजार चार्ज है, ठीक है सर मैंने फीस पूरी अपनी जमा कर दी, मैं लेकर आ गया, और अब मैंने किसी प्राइवेट नोकरी में अप्लाई किया है, तो जब नोकरी में अप्लाई करने के बाद उन्होंने मेल किया, यूनिवर्स्टी और लगातर अपनी वीडियो से बोलते आए हैं, सरकारी वे में वेरिफिकेशन करवा लीजिए, पहली बात तो अगर आपने गलत तरीके से डॉक्यमेंट्स लिये हैं, लेने ही नहीं चाहिए, अगर आपने ले लिये हैं, फिर भी धंग से प्रॉपर तरीके से वेरिफाई करवा हूँ, देख तो है क्या चीज़, अभी तक होता क्या था, मैं आपको बहुत पर एक्जामपल दिया है, फिर से एक्जामपल देना चाहूँगा एक बार, एक मूवी आई थी, स्पेशल 26, नहीं आई तो आप उसमें देख लेना, वो लोग क्या था कि जाकर बार बार कैसे करोगे, बट हाँ, अगर आपने पहले उन डॉक्यमेंट को किसे भी सरकारी तरीके से वेरिफाइ करा लिया, और युनिवस्टी मना कर गई, तो आप कंप्लेंट जूरू कर सकते हो, बहुत बड़ा एक एसमपल है, माना भारती का मैं आपको पहले भी दिया है, कि अग फिर युनिवस्टी किया, युनिवस्टी मना करती, उसी वक्त वो लेटर दिखाता तो आपने इसको वेरिफाइ कैसे किया, अब मैं कंप्लेंट आपके अगेंस्ट करता हूँ, कि आपने गलट डॉक्यमेंट को वेरिफाइ किया कैसे, ऐसा नहीं हो सकता कि युनिवस्टी को आपने यूज किया मतलब शड़ियंतर का हिस्सा तो आप हो student हो consultant हो university हो कोई भी फसेगा फसोगे आप सारे क्योंकि आपने जो documents को यूज किया आपके अंदर खुद एक bad intention थी मतलब कि आप जो intention थी वो खुद ही illegal थी कि मैं documents से कुछ benefit लेने वाला हूँ और गलत चीजों से document पर अगर आप benefit लोगे तो फसोगे आप भी आपके अगेंस्ट भी action जरूर होगा action होगा और आपको jail जाना पड़ेगा तो जो documents आपने इस तरह से लिये हैं उन documents पर इतना बरोसा ना करें documents को verify करा हैं चाह तीन साल होगे हैं बट फिर भी उन documents को verify अगर आपने करवागे र वहां जब बताई जा रही थी चीए सीख कि वहां जो चीजे बताई जा रही थी उस YouTube चैनल पर वो बिल्कुल ठीक थी अब मैं फस गया हूँ अब तो निकलने का भी कोई रास्ता कहीं से नहीं है तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ जो मैंने आपको बताया है कि आप document अगर आपने document को शॉर्टकट में लिए हैं आप ज़्यादा ऊपर चलांग माने कोशिश करोगे तो आप खुद फस सकते हो पर मैं आपको दोस्तों बता दूँ कि दखो हर इनसान अपने कुछ ना कुछ benefit के लिए कुछ कोशिश करता है घर पर इवार को चलाने के लिए कुछ करत है पर मैं इन चीजों गलत नहीं मानता हूं गलत इसलिए नहीं मानता हूं कि हमारे देश का education system बहुत बिगड़ा हुआ है यहाँ पर क्या है कि लोगों की qualification देखी जाती है कि आपने graduation की master's की PhD की तो ही नोकरी देंगे यहाँ पर वो देखते नहीं है कि उसके अंदर experience कितना अच्छा है दोस्तों chapters पढ़के हमने master's पास कर ली chapters पढ़के graduation पास कर लिया रहे उन chapter के हमारे life में काम नाने वाली चीज़े नहीं है आप practical knowledge देखो इनसान के पास practically knowledge कितनी है कितना समझदार है किस field में कितना आगे तक वो निकल सकता है उसके base पर मतला हमारी काबलियत के base पर अगर नोकरी हमें मिलेगी तो आगे जाकर जरूर ये सब problem solve हो सकती है सरकार की बहुत बड़ी समस्या है इसलिए skill development के courses सरकार चलाती है बट वो success क्यों नहीं हो पाते क्योंकि skill development के courses तो आए बट उसके लिए नोकरिया नहीं है जब तक नोकरी नहीं आईगी जब तक ये पर आप हमसे contact करें हम आपकी मदद जरूर करेंगे और हम बिल्कुल पीछे नहीं हिटेंगे अगर आप बिल्कुल ठीक है दो दोस्तों अच्छा लगावाज का वीडियो वीडियो को अभी लाइक करें और हमारी वीडियो को ज़्यादा आपने दोस्तों परिजिन परिवा बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होगी आपको आपके परिवार को यही हम कामना करते हैं बहुत बहुत शुक्र दोस्तों धन्यवाद हमारी वीडियो के साथ बने रहने के लिए